अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोहेब, हाजिर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज हम कर रहे हैं अपनी एक दस मरला की साइड का प्लस्तर। आप लोगों को दिखाएंगे कि प्लस्तर कैसे करना चाहिए, इसके अलावा प्लस्तर में की जाने वाली गलतियों से कैसे बचा जा सकता है। इसके अलावा हम आप लोगों को अपना जो हमने प्लस्तर किया है वो भी दिखाएंगे और आप लोगों को बताएंगे कि प्लस्तर में जो गलतियां आप लोग करते हैं उनसे कैसे बचा जा सकता है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चुनाई मुकम्मल होने के बाद जो अगला मरहला होता है वो हमारा प्लस्तर का होता है। अगर हमारा प्लस्तर अच्छा होगा तो हमारा जो पेंट वर्क है वो भी अच्छा होगा। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि प्लस्तर में जो हमने मसाला इस्तेमाल करना है उसकी जो रेशो है वो आप लोगों ने एक चार की इस्तेमाल करनी है, यानी कि एक हिस्सा हमारा सीमेंट होगा, चार हिस्से रेत, एक चार रेशो का आप लोगों ने मसाला इस्तेमाल करना है। मसाले को आप लोगों ने जाली की मदद से अच्छी तरह उसको छान लेना है ताकि उसमें जो मट्टी वगैरह है या कोई भी जो कंकर शंकर है वो उसमें से निकल जाए, ताकि तराई करने के बाद दोबारा हमारी जो दीवार में सुराख वगैरह ना हो। तो आप लोगों ने जाली की मदद से छान के मसाला इस्तेमाल करना है। इसके बाद प्लस्तर की जो आप लोगों ने मोटाई रखनी है वो चार सूतर यानी कि आधे इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जितना प्लस्तर बारीक होगा उसकी पायदारी और मजबूती ज़्यादा होगी। चार सूतर से अगर आप ज़्यादा मोटा प्लस्तर करेंगे, ज़्यादा बढ़ाते जाएंगे इसको, तो उसी के साथ साथ आप लोगों की जो पायदारी है वो कम होती जाएगी। इसके अलावा आप लोगों ने प्लस्तर की प्रॉपर क्यूरिंग करनी है। आप लोगों ने तीन से चार दिन प्लस्तर को पानी लगाना है। जिस दिन प्लस्तर करना है उस दिन नहीं, नेक्स्ट डे से आप लोगों ने क्यूरिंग स्टार्ट करनी है और वक्फे वक्फे से आप लोगों ने पानी लगाते जाना है। गर्मियों में ज़्यादा पानी की ज़रूरत होती है, सर्दियों में आप लोग एक दिन में दो से तीन दफ़ा पानी लगा दें तो बहुत होता है। तो आप लोगों ने क्यूरिंग का ख़ास ख्याल रखना है। इसके अलावा मसाले की मिक्सिंग का ख़ास ख्याल रखना है। इसके अलावा आप लोगों ने जो रेशो इस्तेमाल करनी है मसाले की वो आप लोगों ने ख़ास ख्याल रखना है। इन सारी चीज़ों के बाद आ, सबसे मेन चीज़ आ जाती है कारीगर। आप लोगों ने प्लस्तर में जो कारीगर इस्तेमाल करने हैं, कारीगर लगाने हैं, वो आप लोगों के माहिर कारीगर होने चाहिए, जिनको पता होना चाहिए कि प्लस्तर कैसे करना है। साल चपटी में प्लस्तर होना चाहिए, गुनिये में होना चाहिए। इसके अलावा आप लोगों के जो कॉर्नर्स हैं वो बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म के होने चाहिए। ख़ास तौर पर प्लस्तर में जो धारें होती हैं और दीवारों के कॉर्नर्स होते हैं, वीडियो में आगे जाके आप लोगों को दिखाते हैं कि किस तरह आप लोगों ने कॉर्नर्स को देखना है, किस तरह आप लोगों ने ये सारी चीज़ें देखनी है, कॉर्नर्स अच्छे बनाने हैं। तो आप लोगों ने माहिर कारीगर इस्तेमाल करने हैं प्लस्तर में, ताकि आप लोगों का जो प्लस्तर है वो खूबसूरत हो। क्योंकि जो प्लस्तर है, ईंटों का काम होने के बाद प्लस्तर नज़र आना होता है, प्लस्तर के ऊपर ही पेंट होना होता है। पेंट अगर प्लस्तर अच्छा होगा तो पेंट अच्छा होगा, तो पेंट आप लोगों का अच्छा होगा तो जब आप लाइट्स वगैरह ऑन करेंगे तो आप लोगों की दीवारें बिल्कुल ज़बरदस्त नज़र आएंगी। जी तो ये आप देख सकते हैं कॉर्नर्स बिल्कुल सीधे आप लोगों के होने चाहिए ताकि खूबसूरत नज़र आएँ, ऐसा ना हो कि टेढ़े मेढ़े हों। इसके अलावा ये धारें आप देख सकते हैं दरवाज़ों की, विंडोज़ की, बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म की होनी चाहिए।
और प्लस्तर आप देख सकते हैं बिल्कुल साफ़ सुथरा। प्लस्तर में आप लोगों ने जो रेत इस्तेमाल करनी है वो चनाब की रेत इस्तेमाल करनी है। कॉर्नर्स धारें आप लोगों की ज़बरदस्त होनी चाहिए, साल चपटी में प्लस्तर होना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो प्लस्तर के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल सके। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। अगर आप लोगों को किसी ख़ास टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं ताकि उस पर भी हम वीडियो बना सकें। तो कमेंट बॉक्स में आप लोगों ने ज़रूर बताना है कि हमने जो नेक्स्ट वीडियो है वो किस टॉपिक पर बनाएं ताकि हम उसको बना सकें। तो चलें, अल्लाह हाफिज़।